खबर देहरादून से है, जहां परेड ग्राउंड में bageshwar dham के पीठाधीश्वर dhirendra krishna shastri का पहली बार दिव्य दरबार लगने जा रहा है। बता दें कि श्री पशुपतिनाथ मंदिर भारत चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से इस कार्यक्रम को परेड ग्राउंड के खेल मैदान में कराया जा रहा था। वहीं पहले ये दरबार महाराणा प्रताप स्पोर्ट्स कॉलेज में चार नवंबर शनिवार को लगने वाला था, लेकिन सुरक्षा कारणों से दरबार अब दून के परेड ग्राउंड के पास खेल मैदान में लगेगा। वहीं दरबार में चालीस से पचास हजार भक्तों के पहुंचने की संभावना है। दरबार शाम चार बजे से रात दस बजे तक चलेगा।
उत्तराखंड में देवेंद्र, ये जो हमारे शास्त्री जी हैं, इनका स्वागत और अभिनंदन है। तो उनको यहाँ से आध्यात्मिक ऊर्जा और मिलेगी। उत्तराखंड तो हमेशा ही एक आध्यात्मिक ऊर्जा का स्रोत है और जो उनको मानने वाले लोग हैं उनको उनके दर्शन का सौभाग्य मिलेगा। उनका अभिनंदन और स्वागत है।
तो बाबा का दरबार लगने जा रहा है। शाम चार बजे से रात दस बजे तक ये दरबार चलेगा। dhirendra krishna shastri का दरबार अब लगने जा रहा है। परेड ग्राउंड के खेल मैदान में कार्यक्रम होने जा रहा है। अभय हमारे साथ ज्यादा जानकारी के लिए जुड़ चुके हैं। अभय, दरबार लगने जा रहा है, क्या कुछ तैयारी नजर आ रही है?
बिल्कुल, अगर परेड मैदान में तैयारियों की बात करते हैं तो पूरी तैयारियां यहाँ पर हो चुकी है। पुलिस ने सुरक्षा का जो घेरा है उसको कड़ा यहाँ पर कर दिया है। परेड ग्राउंड के चारों तरफ ये कह सकते हैं कि कोई भी ट्रैफिक इस समय संचालित नहीं हो रहा है, पूरा जीरो जोन वहां पर कर दिया गया है। और जब ये दरबार शुरू होगा उस दौरान भी ये कह सकते हैं किसी प्रकार की जो व्यवस्था है वो वहां पर देखने को मिलेगी। उत्तराखंड में पहली बार जो bageshwar dham के पीठाधीश्वर हैं आचार्य dhirendra shastri, वो यहाँ पर उनका दिव्य दरबार यहाँ पर लगने जा रहा है। शाम चार बजे से रात ग्यारह बजे तक उनका दिव्य दरबार यहाँ पर लगेगा। उसकी पूरी तैयारी यहाँ पर हो चुकी है। उम्मीद यह है कि पचास हजार से ज्यादा जो श्रद्धालु होंगे वो यहाँ पर आएंगे और आचार्य dhirendra shastri के इस दिव्य दरबार में अपनी वो मन्नतें पूरी करने के लिए अपनी अर्जी लगाते हुए नजर आएंगे। उम्मीद ये कह सकते हैं कि जिस प्रकार का उनका अभी तक का जो दौर रहा है, जो उनकी बातें रही है, जिस प्रकार से उनका भक्तों को भक्तों से संवाद करने का जो उनका स्टाइल रहा, उससे उत्तराखंड की जनता काफी उत्साहित नजर आ रही है और उनसे जुड़ने के लिए यहाँ पर आतुर यहाँ पर दिख रही है। पिछले कई दिनों से कह सकते हैं कि इन तैयारियों को लेकर पहले महाराणा स्पोर्ट्स कॉलेज में वहां पर तैयारियों को किया जा रहा था, लेकिन सुरक्षा कारणों के चलते और संख्या ये कह सकते हैं कि जिस प्रकार से भक्तों की संख्या दिव्य दरबार में उभरती है उसको देखते हुए वहां से इस कार्यक्रम को बदलने की पेशकश की गई थी। और अब ये कह सकते हैं कि शहर के बीचों बीच जो परेड मैदान का जो खेल मैदान है वहां पर यह दिव्य दरबार आचार्य dhirendra shastri का लगने जा रहा है। तैयारियां पूरी है और ये कह सकते हैं कि जैसे उम्मीद है कि यहाँ से उत्तराखंड से dhirendra shastri जब यहाँ से अपने कुछ संवाद यहाँ से करेंगे तो उसका संदेश देश के दूसरे राज्यों में भी जाएगा और वही चीजें यहाँ पर देखने को मिलेगी, क्योंकि आने वाला समय चुनाव का, ऐसे में सभी लोग आचार्य dhirendra krishna shastri को सुनना चाहते हैं, क्या कुछ वो कहना चाहते हैं, क्योंकि जिस हिंदुत्व की वो बात यहाँ पर करते हैं, जिस सनातन हिंदुत्व का वो झंडा लेकर आगे चल रहे हैं, उसको लेकर क्या कुछ वो उत्तराखंड में कहते हैं, ये देखने वाली बात होगी।
जी बिल्कुल, हिंदुत्व का झंडा लेके आगे चल रहे हैं और इसीलिए इससे पहले भी कई बार कंट्रोवर्सी में भी वो फंसते हुए नजर आए थे, अभी हमने देखा था। लेकिन मौजूदा स्थिति की बात की जाए तो उनके रहने का इंतजाम कहाँ हुआ है, वहां पे क्या सुरक्षा इंतजाम है? क्योंकि इससे पहले हमने जब देखा था कि इनका इससे पहले जहां दरबार लगा था वहां पे जिस होटल में वो ठहर रहे थे भारी संख्या में भक्तजन पहुंचे थे, तो वहां पे किस तरीके की सिक्योरिटी नजर आ रही है?
जी बिल्कुल, ये कह सकते हैं कि आचार्य dhirendra krishna shastri के जो आने का जो कार्यक्रम है वो दोपहर में देहरादून पहुंचने का है, जो अलीगढ़ एयरपोर्ट पर वहां पर पहुंचेंगे, वो वहां से सीधे बाई रोड यहाँ पर आएंगे, जहां पर दिव्य दरबार यहाँ पर लगेगा परेड मैदान में। और देर रात ये कह सकते हैं कि जब दिव्य दरबार समाप्त होगा तो उसके बाद वो वापस यहाँ से जाने का काम यहाँ पर करेंगे। उनका जो कार्यक्रम स्थल है कि वो किस रूट से जाएंगे उसको अभी सार्वजनिक यहाँ पर नहीं किया गया, यानी रुकेंगे कहाँ पर उस चीज को भी नहीं बताया गया कि देर रात दिव्य दरबार लगाने के बाद आचार्य dhirendra krishna shastri कहाँ पर जाएंगे, किस होटल में रुकेंगे, उसको अभी पूरी तरीके से गुप्त यहाँ पर रखा गया है। क्योंकि जिस प्रकार से भक्तों की संख्या यहाँ पर आती है और जिस प्रकार से उनके फैन फॉलोइंग यहाँ पर लगातार बढ़ रही है, तो ऐसे में वहां पर ज्यादा सुरक्षा की कोई परेशानियां ना हो, इसके चलते उनके रुकने की जो व्यवस्था है वो यहाँ पर गुप्त रखी गई है। लेकिन इतना जरूर कहा जा सकता है कि जैसे ही शाम के चार बजे यहाँ पर दिव्य दरबार शुरू होगा, भक्तों के जो आने का जो सिलसिला होगा वो यहाँ पर शुरू होगा। और ये कह सकते हैं कि देर रात तक जो देहरादून में है वो भक्तिमय माहौल यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि आचार्य dhirendra krishna shastri का जो संवाद करने का जो स्टाइल है, जो उनकी कला है, उसके सभी लोग इस समय मुरीद नजर आ रहे हैं। और उत्तराखंड में तो ये कह सकते हैं कि देवभूमि है, यहाँ पर तीर्थाटन और धर्माचरण दोनों ही चीजें यहाँ पर चलती है। तो ऐसे में उन सब चीजों को लेकर अभी से ही लोग बड़े उत्सुक नजर आ रहे हैं कि जब आचार्य dhirendra krishna shastri यहाँ पर आएंगे तो किस तरीके से वो यहाँ पर अपना संवाद करेंगे, क्या कुछ उनके संवाद में रहने वाला है। और जिससे वो सबसे ज्यादा जाने जाते हैं कि जो पर्चियां लगाते हैं, जिस प्रकार से लोगों की समस्याओं को दूर करते हैं, पर्चे सुनकर उनकी बातें वो सुनते हैं, क्या वो यहाँ पर भी ऐसे ही दरबार में करेंगे, उस सब चीजों को लेकर बातचीत वहां पर हो रही है। लोग आतुर वो दिख रहे हैं। जी
जी बिल्कुल, अभी ये बताइए कि ये तीन चार दिन का कार्यक्रम है या आज आज भर ये दरबार लगने वाला है?
जब ये कह सकते हैं कि तीन दिन का ये कार्यक्रम यहाँ पर था, जिसमें पहले दिन यानी कह सकते हैं कि दो नवंबर को यहाँ पर जो कलश यात्रा थी वो यहाँ पर शुरू हो चुकी थी।
तीन नवंबर को यहाँ पर हवन यहाँ पर हुआ है और आज ये कह सकते हैं कि अंतिम दिन है जो दिव्य दरबार का दिन है, क्योंकि एक ही दिन का समय आचार्य dhirendra krishna shastri ने यहाँ पर उत्तराखंड के दिव्य दरबार के लिए दिया था, जो शाम चार बजे से शुरू होगा, देर रात ग्यारह बजे तक उनका दिव्य दरबार यहाँ पर चलेगा।
हम्म
एक दिन का समय है और ऐसे में उस समय में भी ये कह सकते हैं कि लोगों के जो आने का सिलसिला अभी से शुरू हो चुका है और देर रात तक कितनी बड़ी संख्या यहाँ पर पहुंचेगी ये देखने वाली बात होगी। लेकिन क्योंकि जो आयोजक हैं, आयोजकों को उम्मीद है कि पचास हजार से ज्यादा लोग इस दिव्य दरबार में यहाँ पर आएंगे, क्योंकि उत्तराखंड के दूरस्थ क्षेत्रों से लोगों के आने के जो संख्या है उसमें समय ज्यादा यहाँ पर लग रहा है, इसलिए लोग कम, कम समय, लेकिन जो देहरादून और उसके आसपास के जो जनपद हैं वहां से लोगों के आने का सिलसिला शुरू हो चुका है। उम्मीद है कि रिकॉर्ड भी टूटेगा, लेकिन जिस प्रकार से आचार्य dhirendra shastri की फैन फॉलोइंग यहाँ पर बढ़ रही है, लोग उनको सुनने के लिए आतुर यहाँ पर दिख रहे हैं। जी
जी बिल्कुल, दूर दूर से लोग उनको सुनने के लिए आते हैं, लेकिन यहाँ पे आप कह रहे हैं कि चालीस से पचास हजार भक्तजन पहुंचेंगे उनके दरबार में, लेकिन जो एस्टिमेट है क्या पता उससे ज्यादा का आंकड़ा निकल के सामने आएगा, तो उस तरीके से कैसे आ, लोगों को निपटा जाए, लोगों से निपटा जाए, और क्या रूट भी डाइवर्ट किए गए हैं इसको लेकर यहाँ पे?
नहीं, बिल्कुल ये कह सकते हैं कि जहाँ पर दिव्य दरबार लग रहा है परेड परेड मैदान के खेल मैदान में, उसके चारों तरफ जीरो जोन यहाँ पर रखा गया है, यानी कोई गाड़ियां वहां पर उस समय नहीं चलेगी।
हम्म
जो यहाँ पर श्रद्धालु आएंगे उनके चेकिंग के, यानी उनकी सघन चेकिंग यहाँ पर की जाएगी, उसके बाद उन्हें जाने की, दरबार में जाने की अनुमति यहाँ पर दी जाएगी। आम जनता के लिए किसी प्रकार के कोई पास या दूसरे जो आमंत्रण जो पत्र होता है उसकी कोई बाध्यता यहाँ पर नहीं रखी गई है। वी I P की जो संख्या है वो भी यहाँ पर कम रखी गई है। तो ऐसे में उम्मीद है कि जो संख्या अभी आयोजक जो सोच रहे हैं उससे ज्यादा यहाँ पर लोग पहुंचेंगे, क्योंकि
जी बिल्कुल, यानी कि तैयारी पूरी है, बस चार बजे का इंतजार है जब dhirendra krishna shastri आएंगे दरबार में और भक्तों को अपनी एक झलक देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी तमाम जानकारियों के लिए। तो।